हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर से एक Candle wax reading लेकर आ गई हूँ। और ये जो Candle wax reading होने वाली है ये काली माँ के संदेश हैं आप सभी के लिए। जो मैंने इंट्यूशन यहाँ पर रखी है कि काली माँ, काली माँ मेरे जो व्यूअर्स है, सब्सक्राइबर्स है, उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हो, क्या ऐसा है जो अभी मेरे व्यूअर्स को, सब्सक्राइबर्स को अभी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, तो ये रीडिंग कलेक्टिव है और टाइमलेस रीडिंग है, आप इसे कभी भी देख सकते हो। जब भी ये रीडिंग आपको मिलेगी डेफिनेटली ये काली माँ आपसे कनेक्ट होना चाहती है, आपसे कुछ बताना चाहती है, ठीक है। और Collective reading है इसलिए ये हो सकता है पूरी रीडिंग आपसे रेजोनेट हो जाए, हो सकता है आपसे कुछ कुछ मैसेज रेजोनेट हो। जो होता है उसे रख लेना, जो नहीं होता है उसे जाने देना, ठीक है। और thank you, thank you, thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। बहुत बहुत पॉजिटिविटी मिलती है, आप सभी से सपोर्ट मिलता है। और जो भी सुपर thanks कर रहे हैं, thank you so much, thank you, thank you. और जिसे भी पर्सनल रीडिंग चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, तो वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। पर्सनल रीडिंग के चार्जेस होते हैं, बुकिंग होती है, तो आप मैसेज करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मिल जाएगा, वहाँ से आप बुकिंग करा सकते हो, ठीक है। तो काली माँ, काली माँ एक बहुत, बहुत मुझे ऐसा लग रहा है ना, जो मैसेज मुझे यहाँ पर मिल रहे हैं अभी से स्टार्ट हो चुके हैं या आप ही के लिए, ठीक है। तो आ, मुझे, मुझे रौद्र रूप काली माँ का, जैसे आ, किसी के लिए यहाँ पर ये मैसेज है कि अभी तक शायद आप काली माँ से डरते थे, ठीक है, काली माँ से आप डरते थे, उनके रौद्र रूप से आप डरते थे। तो यहाँ पर आ, अब शायद वो डर आपका, आ, आपके अंदर का जो डर है वो डर ही था जो आप काली माँ के उस रुद्र रूप से आप कनेक्ट नहीं हो पाते थे और उस रूप से शायद आप प्रेम नहीं कर पाते थे, ठीक है। तो ये आपका डर, काली माँ ने आपके भीतर से वो डर को हटा दिया है और जैसे जैसे आपका वो डर निकल रहा है, ठीक है, वैसे वैसे आप काली माँ के उस रुद्र रूप को आप स्वीकार करते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हो, ठीक है। अब आपको काली माँ किसी भी रूप में आपके सामने आए, रुद्र रूप में आए या सौम्य रूप में आए, आप नहीं डरोगे, ठीक है, क्योंकि आपकी जो ऊर्जा हो रही है यहाँ पर, काली माँ ने जितने भी आपके अंदर के आ, जो रास्ते थे, जो चीज़ें थी आपकी, जो आपको पॉजिटिविटी से आपको कनेक्ट नहीं करने दे रही थी, या आप काली माँ की ऊर्जा को महसूस नहीं कर पा रहे थे, या आप जैसे उनका रौद्र रूप उससे शायद अपने आप को पीछे ले रहे थे, तो अब आप अपने आप को काली माँ से आप अपने आप को बढ़ता हुआ, उनकी उनकी तरफ बढ़ता हुआ, उनसे कनेक्शन फील होता हुआ, उनकी ऊर्जा को अपने इर्द गिर्द होता हुआ आप यहाँ पर महसूस करोगे, ठीक है। ये काली माँ का बहुत पावरफुल मैसेज है आप सभी के लिए, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि यहाँ पर किसी की मैथ बहुत वीक है, बहुत ज़्यादा वीक है और मैथ पर आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हो, ठीक है। तो मतलब आप अपने आप को बहुत स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, तो काली माँ यहाँ पर बोल रही है आप मंत्रों का जाप करो, ठीक है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा मंत्रों का जाप आपको करने की ज़रूरत है, जिससे की वजह से आपकी विल पावर, ठीक है, वो स्ट्रॉन्ग होएगी और आपकी जो आ, आपकी जो मैथ है, ठीक है, आपका जो कहते हैं ना कैलकुलेशन, वो आपका बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। ये किसी के लिए हो सकता है, ये आपके बच्चों से रिलेटेड अगर आप देख रहे हो, बच्चों के लिए आप करना चाहते हो तो ये आपके बच्चों से रिलेटेड यहाँ पर आ रहा है। किसी के लिए यहाँ पर मैसेज आ रहा है, कोई दिशाहीन हो रहा है, ठीक है, किसी को दिशा नहीं मिल रही है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन में है, निर्णय डिसीजन आप नहीं ले पा रहे हो, तो काली माँ बोल रही है पेशेंस रखो, वेट करो, आपको बहुत जल्दी बहुत जल्दी आप आ, आ, कोई ना कोई एक रास्ता आपको, आपकी प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। बस थोड़ा सा आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है, ठीक है। और काली माँ के आप, अगर आप काली माँ की ऊर्जा को अभी तक अपने इर्द गिर्द महसूस नहीं कर रहे थे, ठीक है, तो अब आपको वो बिल्कुल साक्षात वो महसूस होगी काली माँ की ऊर्जा। किसी के घर में यहाँ पर झाड़ू है, ठीक है, झाड़ू काफ़ी टाइम से आ, कहीं ऐसी जगह रखी हुई है जहाँ पर आपने काफ़ी टाइम से उनको टच नहीं करा है, ठीक है। तो आपके लिए मैसेज है यहाँ पर कि आपको थोड़ा सा उन झाड़ुओं को इधर उधर कर देना है, ठीक है, या मतलब कहते हैं ना कि थोड़ा सा यूज़ करके भी आप उनको रख सकते हो। लाकर जैसे लाए हो आप काफ़ी लाइफ टाइम से लाए और वो एज इट इज़ ऐसे ही रखा हुआ, तो उसका थोड़ा सा यूज़ करके आप उसको रख सकते हो, ठीक है। और मुझे ऐसा लग रहा है ना किसी के घर में कलश है, कलश काफ़ी टाइम से ऐसे ही रखे हुए हैं, खाली रखे हुए हैं, छोटे छोटे जैसे कहते हैं ना कि हम दिवाली के टाइम पे लाते हैं, करवा चौथ के टाइम पे लाते हैं, तो वो ऐसे ही रखे हुए हैं। तो मा, मा, ये एक संदेश है कि आप उसमें कोई पौधा लगा सकते हो, किसी भी चीज़ में आप उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये काली माँ की, क्योंकि वहाँ से आपके जैसे आ, आपके लिए ये एक शुभ है, ठीक है, आपके लिए वो शुभता लेकर आएगी। आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि काली माँ किसी के जैसे नींव, यहाँ पर किसी की कोई नींव रखने वाला है तो बहुत आपको पीस से, शांति से, सावधानी से उस काम को करने की ज़रूरत है। वैसे डरने की या कुछ भी ऐसा कुछ भी आप नया स्टार्ट कर रहे हो, कुछ करना चाहते हो, तो बहुत आ, काली माँ आपके साथ में है, ठीक है। कुछ भी नया आप कर रहे हो, डरने वाली कोई बात नहीं है। आपको निरंतर जैसे कॉन्फिडेंस, विश्वास के साथ आगे बढ़ते चले जा रहे हो, ठीक है, वैसे ही आपको आगे बढ़ते बढ़ते रहना है। ये काली माँ का संदेश है।
Thank you thank you so much. मुझे ऐसा लग रहा है ना कोई लोटे में जल रखता है, ठीक है, और काफ़ी टाइम तक वो रखा ही रहता है, शायद आप उसे टच भी नहीं करते हो या देखते भी नहीं हो, ठीक है। तो मतलब वो जल को आप देख लिया करो कि कहाँ है, कैसे है, ठीक है। अगर वो ऐसे ही जल रखा है तो आप उसे पेड़ पौधों में उस जल को आप डाल सकते हो। ओम काली माता नमः। काली माँ ने आपकी बहुत परीक्षा ली है, ठीक है, और काली माँ ने आपका बहुत, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि पग पग आपकी आपको सहारा भी दिया है, आपको रास्ता भी दिखाया है, लेकिन काली माँ ने आपकी परीक्षा भी बहुत ली है, ठीक है। आपके आपके लिए आपके खिलाफ काफ़ी षड्यंत्र भी रचे गए, ठीक है, तो आपको षड्यंत्र से भी काली माँ ने निकाला है, ठीक है। आप तो मतलब यहाँ पर किसी की निगाहों में थे, किसी की नज़रों में थे, आपको कोई बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फॉलो कर रही थी, जो मुझे यहाँ पर मैसेज आ रहा है। काली माँ आज फाइनली आपको वो सच बताना चाहती है कि आपको कोई बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फॉलो कर रही थी और उस नेगेटिविटी को जैसे आप शायद देख नहीं पा रहे थे या समझ नहीं पा रहे थे, लेकिन काली माँ को उस चीज़ का पूरा आभास है कि क्या चीज़ें हैं, क्यों हो रही हैं, किस वजह से हो रही हैं। लेकिन काली माँ ने एक आपको किसी भी तरह के आपके अंदर जो भय था, ठीक है, उस नेगेटिविटी के प्रति, उस भय को जैसे कहते हैं ना कि उस डर को बड़ा नहीं होने दिया, उस रूप को बड़ा नहीं होने दिया, उसको वहीं पर उसी रूप में रखा ताकि आप निश्चिंत रहो, आप मतलब वहां पर निडर रहो, किसी भी चीज में आपको ब्लॉकेज ना हो, ठीक है। कोई मुझे ये ऐसा लग रहा है कि कुएं का कुआं खुदवाना चाहता है, कुएं की स्थापना करना चाहता है, तो काली माँ का यहाँ पर ये संदेश है कि कुछ करने से पहले थोड़ा सा सोच लिया करो, बिन विचारे अगर कुछ करोगे तो वहां पर बहुत प्रॉब्लम प्रॉब्लम आएंगी, ठीक है। तो ये काली माँ का संदेश है किसी के लिए। ओम काली माताए नमः। कोई काली माँ की पूजा करता है, दिन रात करता है, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि बहुत काफ़ी टाइम से आप कर रहे हो काली माँ की पूजा, ठीक है। तो वो काली माँ की पूजा मुझे ऐसा लग रहा है करते तो हो, लेकिन वो शायद आप किसी आ, मुझे नहीं पता किसके लिए यहाँ पर मैसेज है, लेकिन काली माँ आपको बताना चाहती है कि वो पूजा मतलब आ, वो चाहती है कि वो आपकी पूजा मतलब उन तक पहुँचे, लेकिन वो आपकी जो भी आप कर रहे हो आ, वो ये हो सकता है किसी की कुलदेवी के लिए भी मैसेज हो कि अगर आप अपनी कुलदेवी के लिए कर रहे हो तो वो कुलदेवी तक नहीं पहुंच रही है, ठीक है, या वो काली माँ तक नहीं पहुंच रही है। हो सकता है आपकी कुलदेवी ही काली माँ यहाँ पर हो, ठीक है। तो ये एक मैसेज है किसी को आ, काली माँ बताना चाहती है।
किसी के पैर में काफ़ी दर्द रहता है, काफ़ी तकलीफ से आप निकल रहे हो, तो काली माँ आपको यहाँ पर ये मैसेज देना चाहती है, आपके पैरों के दर्द की वजह कुछ और है, कुछ और रीज़न है, तो मतलब जड़ पर जाओ, ठीक है। फालतू की चीज़ों में आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्या है, कैसे है, क्यों है, जो मेन रीज़न है वो आपको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। पर उसके लिए काली माँ बोल रही है कि पेशेंस आपको रखने की ज़रूरत है। Thank you universe, thank you so much. किसी के घर में काली माँ का दिया हुआ सिंदूर काफ़ी टाइम से रखा हुआ है और आप उसका जैसे इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि वो सिंदूर आप आप यूज़ कर सकते हो, आप किसी को आ, मतलब उसको शेयर भी कर सकते हो, उसे गिफ्ट भी कर सकते हो, ओके। आपने अपने बुक में काफ़ी पुरानी काफ़ी कोई पुरानी बुक है, आपने अपनी बुक में कुछ रखा हुआ है, वो मुझे ऐसा लग रहा है ना काली माँ की कोई पिक्चर है, काली माँ की जैसे भगवान से रिलेटेड कोई तस्वीर रखी हुई है और काफ़ी पुरानी वो रखी हुई है, ठीक है। तो आपको ये याद दिलाया जा रहा है कि आपको वहाँ से निकालने की ज़रूरत है। किसी के घर में पुराने दिए रखे हुए हैं, काफ़ी टाइम से रखे हुए हैं, तो उन दियों को भी बाहर निकालो आप। किसी की काली माँ से रूबरू बातचीत होती है, कोई बिल्कुल आमने सामने बैठकर आप बात करते हो काली माँ से, ठीक है। तो ये एक आ, ये भ्रम नहीं है, अगर कोई सोच रहा है कि ये भ्रम है, लेकिन ये भ्रम नहीं है, ये सच्चाई है। किसी का ऑपरेशन हुआ है, पेट का ऑपरेशन हुआ है, ठीक है, लेकिन आप बहुत लापर लापरवाही कर रहे हो, बहुत आ, सोच रहे हो कि जल्दी जल्दी ठीक हो जाओगे, जल्दी जल्दी ऐसा हो जाओगे, तो ये एक, क्योंकि आप काली माँ के भक्त हो, ठीक है, या काली माँ आपको बताना चाहती है, यहाँ पर सोल की बात हो रही है क्योंकि आपकी सोल काली माँ को काफ़ी मानती है, तो काली माँ आपको बताना चाहती है थोड़ा सा रेस्ट आपको करने की ज़रूरत है, क्योंकि पेट का जो ऑपरेशन है आ, वो बहुत ज़्यादा मुझे ऐसा लग रहा है ना कि वो चीज़ें इधर उधर हो रही हैं फिर आपकी। Thank you, thank you so much. यहाँ पर आ, मुझे मुझे मनी का बहुत ज़्यादा आ रहा है कि कोई किसी का पैसा है, आ, शायद वो पैसे अभी तक आपके लौटा नहीं रहा है, ठीक है, या पैसों का जैसे लेन देन है वो क्लियर नहीं हो रहा है, तो काली माँ आपको बताना चाहती कि ये सब चीज़ें आपकी लाइफ में बहुत जल्दी क्लियर होंगी, जो भी पैसों का लेन देन है वो क्लियर आपका होने वाला है। काफ़ी बिखरी हुई ऊर्जा मुझे यहाँ पर किसी की नज़र आ रही है, मतलब एनर्जी बैलेंस नहीं है, तो काली माँ आपको बोल रही है कि थोड़ा सा मेडिटेशन, थोड़ा सा ध्यान यहाँ पर करने की ज़रूरत है, ठीक है। ओम काली माता नमः।
कोई किसी की बातों पर ध्यान नहीं देता और वो लाख की बात करता है। आप शायद किसी को बहुत ज़्यादा, सॉरी मेरे शब्द निकल रहा है, मूर्ख समझते हो, लेकिन ऐसा नहीं है। वो आपको जो बातें बताई जाती काली माँ का संदेश है, वो लाखों की बातें, अगर आपको कहीं से कोई गाइडलाइंस फ्री में मिल रही है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आ, वो फालतू की है, नहीं, वो लाखों की। अगर आप किसी को ये सब चीज़ें आप, आप तक पहुंचाई जाती हैं, ठीक है, आप तक पहुंचाई जाती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये आ, बेकार की हैं या फालतू की हैं, ठीक है। ये जैसे कहते हैं ना कि कोई बात लाख की होती है कि इजीली आपको आ, मतलब, मतलब बताई नहीं जाती हैं, है ना, कुछ बातें ऐसी होती हैं। तो वहाँ पर किसी के लिए मैसेज है ये, ओम काली माता नमः। ओके, कोई यहाँ पर काली माँ की आंखों में बहुत आप बातें करके देखते हो और अपनी आपकी जो दुख भी है, परेशानी है, वो शायद काली माँ से आप, आप अपनी आंखों के ज़रिए, जैसे आई कांटेक्ट वो आप करते हो, तो बिल्कुल यहाँ पर काली माँ, काली माँ भी जैसे उस चीज़ को आपकी वो, वो सभी के अंदर है, देखो सभी के अंदर है, ठीक है। तो वो उस चीज़ अब आपको महसूस होगी, क्योंकि होता क्या है ना कि जैसे अगर हम किसी की एनर्जी को आप आंखों में आंखें डालकर आप बात कर रहे हो तो काली माँ की ऊर्जा आपके अंदर आएगी ही आएगी, ठीक है। तो वो अब आप उसे बहुत अच्छे से आप भली भांति महसूस करोगे, आपके हाथों में काफ़ी झंझनाहट महसूस होगी, आपकी बॉडी में आपको बहुत पावर महसूस होगी, ठीक है। आपको यहाँ तक फील हो जाएगा कि आप किसी भी चीज़ को उठाकर फेंक सकते हो, इतनी शक्ति, इतनी पावर का एहसास आपको होगा। और ये जो, ये सब चीज़ें जो हो रही है ना आपके साथ, ये काली माँ के साथ आप शायद निरंतर काफ़ी टाइम से आंखों में आंखें डालकर आप बात करते हो, तो जैसे उनकी ऊर्जा को आप ले रहे हो, ठीक है। ये किसी के लिए यहाँ पर संदेश है, मुझे चक्र घूमता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो किसी की, आ, किसी की कुंडली अवेकनिंग भी होते हुए मुझे यहाँ पर आ, मुझे इंट्यूशन आ रहा है, ठीक है। तो वो भी एक पावर है आपकी, आ, आपके पास। किसी ने आपका बसा बसाया घर उजाड़ दिया है, ठीक है। काली माँ ने वो देखा है, तो जितना भी उजड़ा है आपका बसा बसाया घर उजाड़ दिया, मतलब लिटरली आपके पास मैं यहाँ देखूं तो जो मैसेज मुझे यहाँ पर मिल रहा है, आपके पास कुछ भी नहीं बचा है, ठीक है। तो काली माँ जैसे जो भी उजड़ा है आपका, वो काली माँ फिर से आपका वो बसाना चाहती है, ठीक है। जैसे हर चीज आपको आपकी लोटाई यहाँ पर जा रही है, काली माँ आपका हक आपको दे रही है, आपका अधिकार आपको यहाँ पर देख दे रही है यहाँ पर, ठीक है।
ओम काली माता नमः। कोई किसी की सॉरी जो मुझे यहाँ पर मैसेज मिल रहा है, कोई किसी तांत्रिक के पास जाता है, ठीक है, आप बहुत हर चीज़ को बहुत डीपली जाकर उनसे शेयर करते हो, हर चीज़ को आप बताते हो, तो सोच समझ कर आप किसी के पास भी आप जाया करो, ठीक है, क्योंकि हर कोई हर कोई जैसा आप समझते हो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ऐसा ना हो कि आप अपने उल्टे जाल में फंस जाओ, ठीक है। ये किसी के लिए चेतावनी आ रही है और किसी किसी के लिए यहाँ पर मैसेज भी आ रहा है कि कोई फंसने वाला है, अपने ही जाल में यहाँ पर फंस रहा है, ठीक है। किसी की मुझे ऐसा लग रहा है ना कि जीभ बहुत लंबी, शायद आपके ऊपर इन सब चीज़ों का प्रभाव आता है, ठीक है, तो आपकी जीभा बहुत आगे तक आती है और आप शायद उस चीज़ को काफ़ी डर रहे हो उस चीज़ से, तो डरने वाली बात नहीं है यहाँ पर, ठीक है, डरने वाली बात नहीं है यहाँ पर। जो चीज़ें होती हैं ये आपके साथ, किसी के साथ यहाँ पर होती हैं, आपको काफ़ी काफ़ी टाइम से सब चीज़ें महसूस हो रही हैं आपके भीतर, तो डरना नहीं है। आपको ऐसा लगता है कि कोई आपका पीछा कर रहा है, निरंतर कोई आपके साथ रह रहा है, कोई पीछा कर रहा है यहाँ पर, इस चीज़ का किसी को भय है, किसी का किसी को डर है। तो काली माँ यहाँ पर आपको बताना चाहती है कि आपके साथ जो भी रहते हैं, जो भी ऊर्जा रहती है, आपको ऐसा लगता है कि पीछे कोई मेरे साथ में यहाँ पर चलता है, तो काली माँ का एक आपके लिए संदेश है कि आप जब कभी भी कहीं भी बाहर जाते हो, ठीक है, तो अपने साथ में बहुत कुछ अपने आप को प्रोटेक्शन में डालकर आप जाया करो। आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप बिंदास कहीं भी जाते हो, बिंदास वापस आते हो, तो आप आप समझ नहीं सकते कि आपके साथ कैसी ऊर्जाएं हैं, आपके साथ पॉजिटिविटी भी चल रही है और नेगेटिविटी भी चल रही है, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर काली माँ का हाथ आपके ऊपर है, इसीलिए वो वो नेगेटिविटी आपसे बहुत पीछे रहती है। लेकिन हाँ, आपका जो क्वेश्चन यहाँ पर जो आ रहा है, आपके साथ कोई रहता है, तो डेफिनेटली काली माँ आपको सच्चाई बताना चाहती है कि हाँ, आपके साथ चीजें रहती हैं, लेकिन उससे पहले मैं रहती हूँ, उससे पहले, उस नेगेटिविटी से पहले मैं आपके साथ यहाँ पर रहती हूँ। किसी का प्रमोशन होने वाला है, किसी की तरक्की यहाँ पर होने वाली है, ठीक है।
अच्छा, आपने है ना किसी ने यहाँ पर काली माँ की आंखों में से खून निकलते हुए देखा है, ठीक है। ये हो सकता है आपने सपने में देखा हो आ, या फिर किसी कहीं गए हो, किसी तस्वीर में देखा हो, किसी की उसमें देखा हो। जैसे काली माँ यहाँ पर खून टपक रहा है, तो ये एक काली माँ का संदेश है आपके लिए कि आपके जितने भी दुश्मन हैं, ठीक है, आ, मतलब जो आपको खून के आंसू रुलाना चाहते हैं, काली माँ का ये संदेश है कि अब काली माँ की आंखों में से खून निकल रहा है, मतलब यहाँ पर आ, जैसे कहते हैं ना कि किसी भी चीज़ की आ, एक एक दायरा होता है, ठीक है। तो काली माँ ने भी यहाँ पर जैसे उनका गुस्सा जैसे फूट पड़ रहा है, जैसे उनका गुस्सा फूट रहा है और वो आंखों के जरिए से यहाँ पर फूट रहा है, ठीक है, कि अब उनको जैसे काली माँ यहाँ पर आ, कुछ नहीं करेगी, ठीक है, वो होगा कुछ नहीं, लेकिन काली माँ बैठे बिठाए वो जो भी गलत कर रहे हैं वो सब चीजें उनके ऊपर बैकफायर हो रही हैं, मतलब वो उल्टी घूमकर उन्हीं के ऊपर जा रही हैं। अब काली माँ यहाँ पर ये मैसेज देना चाहती है कि अगर कोई किसी मासूम को सताएगा बेवजह, ठीक है, बे हर चीज का जिसका कोई वजूद नहीं है, आ, सिर्फ इंटेंशन परेशान करना, दुखी रखना, और काली माँ के रहते हुए, ठीक है, तो यहाँ पर काली माँ किसी भी कीमत पर वो सहन नहीं करेंगी। मुझे बिल्कुल क्लियर इमेज आ रही है यहाँ पर काली माँ की आंखों में से खून के आंसू, मतलब यहाँ पर ये अब उन लोगों की खैर नहीं है जो एक मासूम को सताते हैं, जो एक मासूम को पीड़ा देते हैं, तकलीफ में डालते हैं। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि कोई अपनी मौज मस्ती के लिए, ठीक है, अपने स्वार्थ के लिए, अपनी अपनी हर ख्वाहिशों को पूरी करने के लिए किसी ना किसी का, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि किसी ना किसी का आप टारगेट यहाँ पर बने हुए हो डियर। मुझे क्लियर मैसेज है कि आप किसी के टारगेट में हो यहाँ पर। ये काली माँ जैसे सच्चाई बताना चाहती है आज आपको कि, लेकिन काली माँ आपको ये भी बताना चाहती है कि आ, किसी ने आपके ऊपर निगाहें रख रखी हैं तो उससे पहले माँ खड़ी हुई है, लेकिन माँ की आंखों में से गुस्सा फूट रहा है और वो गुस्सा जैसे कहते हैं ना कि जो भी आपके साथ हो रहा है, जो भी जितना भी अतक किया, वो सीधा जैसे उन्हीं के ऊपर जा रहा है। किया तो आपके किया तो आपके लिए जा रहा था, लेकिन वो सब चीजें होंगी उनके साथ, ठीक है। यहाँ पर देख लेना अंजाम, किसी का अंजाम काली माँ बहुत बुरा होने वाला है किसी के साथ, ठीक है, किसी के साथ बहुत, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि चीज़ें बहुत अलग लेवल पर जाएंगी। मैं, मैं जो एनर्जी यहाँ पर फील कर रही हूँ, जो मैं महसूस कर रही हूँ, काली माँ लिटरली, अ, जैसे न्याय पर उतर पड़ी है अब वो, जैसे न्याय कर रही, वो मतलब कहते हैं ना कि ईश्वर भगवान परमात्मा भी जैसे सबको मौके पे मौका देते, मौके पे मौका देते, मौके पे मौका है कि ये इंसान, ये, ये जो कोई भी है वो अब सुधरेगा, अब सुधरेगा, अब ये अपनी हरकतें बंद कर देगा, अपनी, अ, अपनी नीयत साफ कर लेगा, है ना। जैसे, अ, लेकिन यहाँ पर जैसे अब नहीं, जैसे काली माँ का जैसे, अ, गुस्सा फूट पड़ रहा है और वो चरम सीमा पर चल रहा है, किसी के लिए यहाँ पर ये मैसेज है और उसका परिणाम आप, अ, साक्षात मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप अपने आंखों के सामने देखोगे। ये एक काली माँ का एक बहुत स्ट्रांगली, मुझे नहीं पता किसके साथ ये रीडिंग रेजोनेट होएगी, अ, लेकिन किसी के लिए तो पर्टिकुलर यहाँ स-, किसी के लिए तो मैसेज है डेफिनेटली, क्योंकि किसी ना किसी ने किसी एक ऐसी आत्मा का दिल दुखाया है जो बहुत इनोसेंट है, जो बहुत मासूम है और हर चीज़ को जैसे अपना मानकर चलती है, ठीक है, अपना समझती है, चाहे वो दुश्मन का हो चाहे अपना हो पराया, उसके लिए कोई गैर नहीं है, कोई अपना नहीं, उसके लिए सब बराबर है। और जब कोई ऐसी सोल को, सोल को जैसे छेड़ता है, किसी सोल को जब आप खून के आंसू रुलाते हो, आपको भी किसी ने खून के आंसू रुलाए हैं, बहुत रोए हो आप यहाँ पर, लेकिन काली माँ की आंखों में से आंसू टपक रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो अब वो जैसे परिणाम भुगतने के लिए आप देखोगे, उसका परिणाम आप यहाँ पर देखोगे। बहुत स्ट्रांगली मैसेज है डियर, बहुत मेरी सोल जो है ना, मतलब, अ, मैं थोड़ा सा कंट्रोल कर रही हूँ अपने ऊपर, नहीं कहने के लिए तो बहुत कुछ आपको बता सकती है यहाँ पर, ठीक है। कभी किसी की बातों में मत आया करो आप, जल्दी बहुत बातों में आते हो, बहुत कान के थोड़े से कच्चे हो, अभी भी कच्चे हो आप, बातों में ना आया करो जल्दी से। आपको बच्चों से बहुत ज़्यादा लगाव है, बहुत ज़्यादा प्रेम है, ठीक है। और बच्चों की एनर्जी को आप बहुत जल्दी पिक करते हो। अब बच्चे वो किसी के भी हो सकते हैं, एनिमल्स के हों, इंसान के हों, जानवर के हों, बर्ड के हों, बच्चे किसी के भी हों। जैसे बच्चे आपकी जान है। मैं, मैं जो यहाँ पर मैसेज मिल रहा है, ये काली माँ जानती है आपको, ठीक है, क्योंकि आप भी तो एक बच्चे हो, आप भी एक ही बच्चे हो, ठीक है। आपका जो नेचर है, स्वभाव है, जो दिल है, जो आत्मा है, वो भी एक बच्चों जैसी है। तो आप उ-, उसी ऊर्जा में कनेक्ट होते हो। जैसे कहते हैं ना कि, अ, जिसकी जैसी नियति वो वैसे में ही जाके अपने आप को ढूंढ लेता है। मतलब आपको किस चीज़ पर ज़्यादा प्यार आता है, बच्चों पर, आ-, बच्चों को देखकर आप बहुत ज़्यादा खुश होते हो, तो आप भी एक बच्चे ही हो अंदर से। ये माँ आपको भली भांति जानती है, शायद आप नहीं जानते हो तो माँ आज आपको बता रही है।
कोई घोंसला, जैसे घोंसले की व्यवस्था कर रहा है यहाँ पर, ठीक है। आपके घर में क्या काली माँ बताना चाहती है, आपके घर में किसी ने बर्ड ने, पक्षी ने अगर घोंसला बना रखा है, ठीक है, तो आप कोशिश करो उस चीज़ को और अच्छे से उस चीज़ को करो, ठीक है। अगर नहीं हाथ जा रहा है, कुछ नहीं हो कर पा रहे हो तो कोई बात नहीं, ठीक है। आप उनके लिए वहाँ पर दाना पानी की व्यवस्था आप कर सकते हो। ओके, किसी से काली माँ काले कलर की चुनरी मांग रही है भाई, ठीक है, तो काली चुन्नी आपको आ, काली माँ को आपको चढ़ाने की ज़रूरत है। ओके, मुझे यहाँ पर यह भी है कि शहद शहद भी लेके जाना है आपको, ठीक है, काली मंदिर में। ओके, काफ़ी टाइम पहले मुझे ऐसा लग रहा है ना, किसी के लिए मैसेज है कि काफ़ी टाइम पहले आपके बारे में किसी ने कुछ बोला था, ठीक है, लेकिन वो वो चीज़ें वहीं की वहीं जैसे ख़त्म हो गई थी, जैसे वो निकल कर बाहर नहीं आती। काली माँ जैसे वो चीज़ को फिर से उठाएगी, ठीक है, और आपको वो सच्चाई दिखाएगी ताकि सच्चाई वो चीज़ें इक्वल हो सके, बराबर यहाँ पर हो सके। जैसे कुछ चीज़ें दब गई थी, ठीक है, तो वो उभरेगी, कुछ चीज़ें वापस उभरने पे है यहाँ पर। ओके, तो उस चीज़ से आपको डरना नहीं है। कोई किसी का लापता हो गया है, आ, आप अपने घर से किसी कोई यहाँ पर जैसे लापता हो जाता है, गुम गुम हो जाता है, ठीक है, मिल नहीं रहा है वो, तो पेशेंस रखो, काली माँ बिल्कुल आपके साथ में है, ठीक है। तो वो जो गुमशुदा हुआ है और लापता है, तो वो बहुत जल्दी जैसे किसी ना किसी उसमें आपसे टकराएगा ज़रूर। मुझे सीढ़ियाँ नज़र आ रही हैं, आप काली माँ आपको बहुत ऊंचाइयों पर ग्रोथ की तरफ, सीढ़ियों की तरफ यहाँ पर ले जाना चाहती हैं। कोई यहाँ पर अपना समझ के किसी के साथ आप बातों को शेयर करते हो तो काली माँ मना कर रही है, आपको किसी के साथ भी अपनी बातों को शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। ओम काली माता नमः। ओके, मुझे मैसेज आ रहा है, पता नहीं किसके लिए, कल से कल से किसी के साथ कुछ स्टार्ट होने वाला है, कुछ ऐसी चीज़ें स्टार्ट होने वाली है कल से जो आपके लिए अनएक्सपेक्टेड है और मतलब अनएक्सपेक्टेड है, जो आपने सोचा नहीं, देखा नहीं, वो कल से शायद आपके साथ स्टार्ट हो जाएगा। ओम काली माता नमः।
किसी ने अभी तक आपको बहुत ज़्यादा गुमराह कर रखा था, ठीक है? तो मुझे ऐसा लग रहा है उस गुम, गुमराह से भी आप बाहर की तरफ निकलोगे। कल आप शायद कहीं बहुत दूर जा भी सकते हो, ठीक है? और कल मुझे पता नहीं क्यों ये फ्यूचर का ही है। अब कल जब जब जहाँ से जो देखोगे उससे वहाँ वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? काली माँ आपके हर भाव को जानती है, आपके अंदर जो जो भाव उत्पन्न होते हैं काली माँ उससे बहुत अवगत है। ओम काली माता नमः। कोई यहाँ पर रेड कलर के फूल भी चढ़ाते हो, काली माँ को अर्पित करते हो। आप विश्वास नहीं करोगे जो मैसेज मुझे यहाँ पर मिल रहा है। काली माँ उन्हें उठाकर, बेशक वो आपको फूल वहीं पर नजर आएगा, लेकिन उठाकर वो अपने बालों में लगाती हैं। तो मुझे इंट्यूशन आया एकदम। कोई यहाँ पर चालीसा भी पढ़ता है, ठीक है? चालीसा हनुमान चालीसा भी हो सकती है, शिव चालीसा भी हो सकती है और दुर्गा चालीसा भी हो सकती है। तो ये चालीसा की ऊर्जा मुझे बहुत नज़र मतलब फील हो रही है, महसूस हो रही है। तो बिल्कुल यहाँ पर चालीस, यस फोर्टी, एक बैलेंस चालीसा, हम्म। तो एक मुझे ऐसी एनर्जी आ रही है जो आप चालीसा पढ़ते हो, वो आपको कुछ रेमेडीज़ यहाँ पर 41 रेमेडीज़ के लिए आपको बोला जा रहा है। कोई यहाँ पर सूर्य जल नहीं डाल रहा है, ठीक है? तो आप सूर्य जल डालो और 41 डेज आप कंटिन्यू डालो, ठीक है? बिल्कुल भी एक दिन आपको गैप नहीं करना है और अर्ली मॉर्निंग आपको उठने की ज़रूरत है। फिर देखो आपकी आपकी कैसे चेंजेस आते हैं, कैसे आपकी हर चीज़ में, आपकी बॉडी में, आपके स्वभाव में, आपके नेचर में बहुत ज़्यादा चेंजेस आपको फील होंगे, देखने के लिए मिलेंगे। मुझे ब्रिज नज़र आ रहा है, जर्नी, काली माँ आपको आ, किसी जर्नी की तरफ लेकर जा रही है। ब्रिज यहाँ पर, मतलब मुझे जो ब्रिज है ना, वो ऐसा जैसे आपकी जो आपकी लाइफ में जितनी भी मुश्किलें थी, अड़चने थी, जितनी भी ब्रिज पर आप ब्रिज पे जब चलते हो तो थोड़ा सा डर लगता है, भय लगता है, है ना, वो स्थिति थोड़ी सी डमाडोल वाली होती है। तो वो ब्रिज जिसे आप पार कर चुके हो, ठीक है। जैसे अब आप कुछ कुछ जैसे कहते हैं ना कि कुछ ब्रिज पार कर लिया है और बस आप वहाँ उस जगह पहुँच चुके हो जहाँ से आपको अपनी न्यू स्टार्ट करना है, न्यू जर्नी आपकी स्टार्ट हो रही है, ठीक है। आप जहाँ पहुँचना चाहते थे काली माँ वहाँ आपको आपको सुरक्षित आपको पहुँचा रही है, ठीक है। आप सुरक्षित वहाँ पर पहुँच रहे हो। ओम काली माता ना। कोई किसी के लिए यहाँ पर ये भी मैसेज आ रहा है कि आप, आपको क्रो की बहुत ज़्यादा आवाज़ आती है, ठीक है, या क्रो की आवाज़ को बहुत ज़्यादा सुनते हो आप यहाँ पर। तो काली माँ का यहाँ पर ये मैसेज है कि जब भी आपकी लाइफ में क्रो आते हैं, ठीक है, जब भी आप क्रो की एनर्जी से आप टकराते हो तो वो आपके लिए एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, एक बहुत बड़ा चेंजेस को बताते हैं, ठीक है। आ, मतलब यहाँ पर आप चिड़िया का चह चहकना या स्पेशली क्रो की एनर्जी आ रही कौवा, तो एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन, एक बहुत बड़ा चेंजेस, बदलाव आपकी लाइफ में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर उस चेंज को आपको बहुत अच्छे से एक्सेप्ट करना है और उसे रिसीव करना है, ठीक है, और उन्हें ग्रेटिट्यूड पे करना है कि वो आपको इस संदेश को आप तक वो पहुँचाने में आपकी हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। आपको, और वो जो क्रो, क्रो के, क्रो की जो एनर्जी है, ठीक है, बहुत एक ऐसी एनर्जी जो ऊर्जा से भरी हुई है, ठीक है, ऊर्जावान यहाँ पर मैं जो देख रही हूँ, ओके। यहाँ पर दीप, दीप आपको जलाने की ज़रूरत है। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि दीप आप जलाओगे, ठीक है, दीपदान, ओके। कृष्णा के बहुत बड़े भक्त हो आप, तो कृष्ण भक्ति भी आप करते हो। ओ गॉड, जो मुझे मैसेज यहाँ पर मिल रहा है कि कृष्णा से भी आपका बहुत पाला पड़ता है, बहुत आप, आ, आपकी जो ऊर्जा है ना, मतलब इधर से निकले इधर गए, इधर से निकले इधर गए, मतलब आपको जो मैं जिस तरीके से मैं देख रही हूँ ना डियर, मतलब शिव शक्ति से आए तो कृष्णा की एनर्जी में चले गए, कृष्णा की एनर्जी से निकले तो काली माँ की एनर्जी से चले गए, और काली माँ की एनर्जी से आए तो हनुमान बाबा की एनर्जी में, मतलब क्या बोलूँ मैं यहाँ पर। और उन सबने जैसे आपको पकड़ रखा, एक उस रथ पर आप सवार हो डियर my God. मुझे नहीं पता किसके लिए मैसेज है, यहाँ पर दूसरे धर्म से भी आप देख रहे हो तो आप ऐसा नहीं सोचना कि ये रीडिंग आपके लिए नहीं है। ब्रह्मांड यूनिवर्स वहाँ पर सब कुछ बराबर ही चलता है, सब एनर्जी है, ठीक है। तो ऊर्जा से आप अपने आप को कनेक्ट करो, एनर्जी से कनेक्ट मत करो। अगर धर्म से आप अपने आप को कनेक्ट नहीं कर पा रहे हो तो एनर्जी से आप अपने आप को कनेक्ट करो। कोई आपको तबज्जुम नहीं दे रहा है, कोई आपका ख्याल नहीं रख रहा है, और या कोई आपको आपका आपका वजूद वजूद क्या है आ, शायद उस चीज़ से समझ नहीं रहा है। तो काली माँ आपको यहाँ पर ये मैसेज देना चाहती है कि किसी भी चीज़ को बहुत शांति से कराया जाता है, क्योंकि यहाँ पर शांति की ऊर्जा मैं बहुत देख रही हूँ, पीस की ऊर्जा को मैं बहुत ज़्यादा देख रही हूँ, ठीक है। तो एक शांति और एक पीस की ऊर्जा आपको अपने भीतर रखने की यहाँ पर ज़रूरत है। मतलब यहाँ पर काली माँ बता रही है कि थोड़ा सा डिस्कनेक्ट करो अपने आप को सब दूर से, और आप अपने भीतर अपने भीतर जो हलचल मच रही है, जो अपने भीतर आप महसूस कर रहे हो, आपकी सोल आपको क्या बताना चाहती है, उसको सुनने की आप कोशिश करो, ना कि दूसरे दूसरे आपको आपको वजूद नहीं दे रहे हैं या वो जो आप चाह रहे हो वो नहीं मिल रहा है, तो उन सब चीज़ों में मत जाओ। ओके, तो ये थे यहाँ पर काली माँ के मैसेज। मैं थोड़ा सा कार्ड से देखूंगी कि काली माँ आपको क्या बताना चाहती है। ओम काली माता नमः। काली माँ भी आप क्या बताना चाहते हो मेरे व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स को, क्या बताना चाहते हो? फॉरगिवनेस। काली माँ भी आपको यहाँ पर जो मैं बोल रही हूँ ना, खून के आंसू, जितना उन लोगों ने आपको खून के आंसू रुलाए हैं, ठीक है, उन्हें माफ करो, क्योंकि उन्हें उनका दंड अवश्य मिलेगा और वो आप देखोगे, क्योंकि आप बहुत मासूम, जो बच्चों वाली ऊर्जा में बता रही थी ना, आप बच्चे हो, आप बच्चे हो, और माँ बच्चों को कैसे संभाला जाता है वो भली भांति जानती है। जो मैसेज मैंने यहाँ पर दिए, ठीक है, वो काली माँ के मैसेज से जो कार्ड से फिर प्रूफ यहाँ पर करी कि माफ़ कर दो, जिन्होंने भी आपको आपके आपके बचपने को छीना है, आपकी ऊर्जा को छीनने की कोशिश करी है, जिन्होंने भी आपको मतलब बहुत आ, बहुत ऐसा किया है ना कि आप शायद अपने आप को भूल जाओ, लेकिन काली माँ ने देखो कैसे समेट कर बैठी है आपको, ठीक है। ये काली माँ की गोद में आप बैठे हुए हो, यहाँ पर काली माँ ने आपको पूरी प्रोटेक्शन में हो। आप बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड सोल हो डियर। बच्चे को कैसे संभाला जाता है, ठीक है, कैसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है, कैसे सुरक्षित किया जाता है, वो काली माँ ने आपको कर रखा है यहाँ पर, ठीक है। ग्रीफ, माय गॉड, जो मैं बता रही हूँ ना, खून के आंसू, ये देख रहे हो आप, ये लेडी, मैं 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 ज़्यादा और क्या प्रूफ कर सकती हूँ आपको डियर। ये देख रहे हो आप इस चीज़ को कि ये खून के आंसू हैं, ये खून के आंसू रो रही है यहाँ पर ये लेडी, ये आंसू रो रही है और ये आपको संभाल रखा है इसने। काली माँ आपको मतलब यहाँ पर काली माँ का गुस्सा फूट पड़ा है डियर, गुस्सा फूट पड़ा है यहाँ पर कि अगर कोई आपको, आपकी मासूमियत को या आपके दिल को कोई दुखाएगा और आपको कोई रुलाएगा, काली माँ उसे बख्शने वाली नहीं है। आप तो काली माँ की प्रोटेक्शन में हो, काली माँ तो आपको जैसे कहते हैं ना कि उजाड़ दिया है, उन्होंने आपको पूरा उजाड़ कर फेंक दिया। काली माँ इस चीज को जानती है, लेकिन वो तो आपको फिर से गोदी में उठाकर आपको बना देगी, जितना भी आपसे छीना गया है वो आपको लौटा देगी। पर माँ बोल रही है आप माफ करो। ये देख रहे हो आप, ये एक ऐसी ऊर्जा है जहां पर आपको बोला जा रहा है कि आप थोड़ा सा अपने आ, काली माँ यहाँ पर एक मैसेज ये भी दे रही है कि अपना दिमाग, ठीक है, अपना दिमाग ऐसी जगह रखो कि जहाँ से आपको हीलिंग मिले और जहाँ से आपको पावर मिले, आपको शक्ति यहाँ पर मिले, ठीक है। तो यहाँ पर वो मैसेज आपके सीधा सीधा मिल रहा है कि आपको उस सब चीज़ों पे ध्यान देना है कि माँ आपको यहाँ पर क्या दे रही है, माँ आपको क्या समझाना चाहती है, आपको क्या बताना चाहती है, ठीक है। अगर ध्यान वहीं रखोगे तो माँ के मैसेज को, माँ आपको क्या समझाना चाहती, क्या दिखा, वो नहीं समझ पाओगे। माँ आपको बताना चाहती, वो आपको ग्रोथ की तरफ लेकर जाना चाहती है, जितना भी आपसे छीना गया वो सब आपको यहाँ पर देना चाहती है, ठीक है। जड़ की मैं बात कर रही थी यहाँ पर, जड़, वो आपकी जड़ को स्ट्रॉन्ग करना चाहती है, ठीक है, ताकि आप फलो फूलो, आगे बढ़ो, ओके। क्रिएशन, आप कुछ नया यहाँ पर करो। काली माँ का सीधा सीधा मैसेज है कि आपका अधिकार आपको दिया जाएगा। जितने भी आपने खून के आंसू रोए, वो लोग यहाँ पर खून के आंसू रोएंगे और आपको यहाँ पर आपको आ, मतलब जो भी आप अगर मतलब आपसे छीना गया है, आप आगे नहीं बढ़ पाए हो, और आपको यहाँ पर काली माँ ने यहाँ पर आपका जो अधिकार था, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आपका अधिकार था कि आप आ, अपने आप को नर्चर करो, अपने आप को खुश रखो, ठीक है? और अपनी नई नई ऊर्जाओं से कनेक्ट करो आप अपने आप को, नया कुछ करो अपने जीवन में, क्योंकि क्रिएशन की ऊर्जा है यहाँ पर। आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी है, ठीक है? आपके अंदर बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो आप यहाँ पर। जो मैं हाथों की ऊर्जा को मैं यहाँ पर बोल रही हूँ कि आपके हाथ आपके हाथ आ, आपके हाथों में माँ वो पावर वो शक्ति देने वाली जिसकी वजह से आपके हाथ शायद ऐसे हो सकते हैं ठीक है? तो उस चीज़ को आपको समझने की यहाँ पर ज़रूरत है कि अब वो वक्त आ चुका है कि आपको कुछ क्रिएट यहाँ पर करना है क्योंकि काली माँ आपको बहुत ज़्यादा ग्रोथ और क्रिएशन की तरफ लेकर जा रही है न्यू एनर्जी की तरफ यहाँ पर जा रही है जिससे आप बहुत ज़्यादा अपने आप को भली भांति जो भी आप आ, मतलब आपको दबाया गया या आपको आ, आपको रोका गया या आपकी क्रिएशन को या आपकी आवाज़ को या आपकी प्रेरणा को या आपकी क्रिएटिविटी को या आपके हुनर को इन सब चीज़ों को दबाया गया या आपसे छीना गया तो वो यहाँ पर जैसे कहते हैं ना अब आप खुलकर आ रहे हो सामने खुलकर आपकी आवाज़ सबके सामने यहाँ पर आएगी। आपके शब्द एक एक शब्द आपके जैसे कहते हैं ना कि आपको बहुत मायने रखने वाले होंगे। जैसे बेवजह का नहीं बोल रहे हो बेवजह का कुछ नहीं कह रहे हो हर बात में दम आ रहा है आपकी में यहाँ पर ठीक है? ये एक एक शब्दों की ऊर्जा है आवाज की ऊर्जा है जैसे आपकी आवाज यहाँ पर गूंजने वाली है। ओके डियर तो ये थे काली माँ के संदेश आपके लिए। आई होप आपसे रिजोनेट हो। अगर होते हैं तो please please like comment subscribe and thank you thank you so much and bye. जय श्री कृष्णा राधे राधे हर हर महादेव।